स्वागत है आपका हमारे YouTube channel doctor Ayurveda plus में। तो इस कामना के साथ हम आगे बढ़ते हैं कि आप सदा स्वस्थ रहें और मस्त रहें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आज हम बात करने वाले हैं कि DHT कैसे हेयर थिनिंग करता है और नेचुरल dht blocker क्या क्या है जिससे हम अपने बालों को बचा सकते हैं। तो DHT जो होता है वो होता है डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन। ये क्या करता है, ये प्रिवेंट करता है न्यूट्रिएंट्स को जिससे कि वो हेयर फॉलिकल में एब्जॉर्ब ना हो सके। तो हेयर फॉलिकल्स में ये सीधी सी बात है कि वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब नहीं होने देता है, जिसकी वजह से धीरे धीरे हमारे बाल जो हैं वो पतले होते जाते हैं। और ये अगर बहुत ज़्यादा पतले हो गए, जितना बाल मतलब हमारा कम हो रहा है, वो नए बाल नहीं आ पा रहे हैं, तो ये इवेंचुअली बाल्डनेस को कॉज करेगा। तो जो मेल पैटर्न बाल्डनेस होता है उसमें इस DHT का मुख्य भूमिका होता है। जब बहुत ज़्यादा DHT हो जाता है तो वो हमारे हेयर रूट्स को कमज़ोर बना देता है, जिसके वजह से कि बाल्डनेस हो जाता है। ये ज़्यादातर पुरुषों में दिखता है और बहुत सारा नेचुरल जो रेमेडीज़ है ऑनलाइन भी अवेलेबल है जिसमें कि DHT ब्लॉकिंग अफेक्ट होता है। इस पर बहुत सारी रिसर्च हो चुकी है। और जो फेनेस्ट्राइड आदि है जो केमिकली दिए जाते हैं कि DHT ब्लॉक करने के लिए, उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट है। तो इससे बढ़िया है कि आप सबसे पहले नेचुरल तरीका अपना के देखें। तो ये बात भी होती है कि सिर्फ कुछ ही लोगों में DHT ये अलग-अलग कैसे काम करता है, कुछ लोगों को बाल्ड कर देता है, कुछ लोगों को नहीं करता है। तो इसमें ये बात है कि अगर हेयर लॉस आपका जेनेटिक है, अगर आपके पिता को मेल पैटर्न बाल्डनेस है, तो हो सकता है उस एज में जाते जाते जब उनको मेल पैटर्न बाल्डनेस हुई थी तो आपको भी हो जाए। अब हम देखते हैं कि DHT जो है मतलब कि हेयर फॉलिकल्स को श्रिंक कर देता है, जिससे कि hair growth सीज हो जाती है। तो अब कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि जो DHT को ब्लॉक कर सकता है, और जितनी भी सारी नेचुरल चीज़ें हैं इनका जो मैकेनिज़्म है वो कुछ अलग है, जिसके वजह से इनसे साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता है, सिर्फ हेल्थ बेनिफिट्स मिलती है। तो जो हमारा यहाँ पे नंबर वन में है लिस्ट पे, that is pumpkin seed. तो पम्पकिन सीड में आखिर ऐसा क्या खास होता है जिसकी वजह से ये DHT को ब्लॉक करता है और हमारे बालों को सुंदर बनाता है और hair growth में मदद करता है। तो जो पम्पकिन सीड है इसमें होता है जिंक होता है, लाइकोपीन होता है और लाइजीन होता है, जिसके वजह से ये DHT को ब्लॉक कर पाता है और hair growth को प्रमोट करता है। अब हम देख लेते हैं जो हमारा नेक्स्ट है वो है अनियन सीड।
तो यहाँ पे अनियन सीड में जो होती है, एक केमिकल होती है, उसका नाम है क्वेरसिटीन। तो ये केमिकल जो है, इसमें DHT ब्लॉकिंग इफ़ेक्ट देखा गया है, काफ़ी रिसर्चेज हुई हैं इसमें, तो ये भी DHT को ब्लॉक करता है। अब जो हमारा नेक्स्ट है वो है सॉ पाल्मेटो। इसका जो एक्सट्रैक्ट होता है सॉ पाल्मेटो का, इसके बेरीज़ का, वो क्या करता है, वो ब्लॉक कर सकता है फाइव अल्फ़ा रिडक्टेस को, जो कि टेस्टोस्टेरोन को DHT में कन्वर्ट करता है। इस एंजाइम को ब्लॉक करने से ये जो DHT है उसको ब्लॉक करता है, जिसके वजह से वो हमारे हेयर रूट्स को कमज़ोर नहीं कर पाता है और ये प्रमोट करता है hair growth में। तो इसके भी जो ऑयल के, इसके बेरीज़ के एक्सट्रैक्ट के कैप्सूल्स ऑनलाइन अवेलेबल है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। नेक्स्ट जो हमारा है वो है टर्मरिक है। तो इसमें जो करक्यूमिन होता है टर्मरिक में, ये क्या करता है, DHT को कम करता है। ये जो फाइव अल्फ़ा रिडक्टेज एंजाइम है उसको ब्लॉक कर देता है, जिसके वजह से ये DHT को कम करता है बॉडी में। नेक्स्ट है हमारा वॉलनट। इसमें एल लाइजीन होता है, जिसके वजह से ये DHT को ब्लॉक कर पाता है। तो वॉलनट भी hair growth के लिए बहुत ही अच्छा है। अब इसके बाद है हमारा फ्लैक्सीड। इसमें होता है जिंक होता है, लाइकोपीन होता है, लाइसिन होता है, जो कि hair growth को प्रमोट करता है और हेयर फॉल को रिड्यूस करता है। इसमें जो है एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट दिखता है और एंटी एंड्रोजेनिक होता है, जिसकी वजह से ये जो पैटर्न बालनेस है उसमें भी काफ़ी हद तक कारगर होता है। तो गाइज़, आपको ये नेचुरल जो चीज़ें हैं उसको यूज़ करना चाहिए और अपने हेयर को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहिए, ताकि जो DHT है इसकी वजह से आपको हेयर लॉस या हेयर फॉल ना हो पाए। Thanks for watching my video and please like, share and subscribe my YouTube channel for more such videos. Thank you for watching.